हमारे साथ केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से हम बात करते हैं। सर, जिस तरह से नीट को लेकर के सर, जिस तरह से कांग्रेस हो, डीएमके हो, लगातार आरोप लगा रहे हैं सर, कैसे देखते हैं?
देखिए, उनकी पुरानी आरोप है। डीएमके वाले तो नीट को डे वन से विरोध करते थे क्योंकि उनकी राज्य की एंट्रेंस एग्जामिनेशन सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर बंद हुई थी। एनटीए की जन्म हुई थी और एनटीए पिछले कुछ सालों से इस परीक्षा को कंडक्ट कर रही है। आज देश में 4,750 सेंटर में तेईस लाख तैतीस हजार twenty three lakh thirty three thousand students ने इस बार परीक्षा दिया है। परीक्षा अच्छी हुई है। कुछ सेंटर्स में कुछ स्मॉल माइनर एनोमलीज की ध्यान आई है, उसको भी सुप्रीम कोर्ट के हस्तक्षेप में कल समाधान कर दिया गया है। एक दो और जगह की कुछ घटनाएं खबर आई है, उसको वहां की स्थानीय एजेंसी उसकी निगरानी कर रही, कुछ प्रिवेंटिव काम भी किया है। ये सारा विषय आज सुप्रीम कोर्ट के सामने है।
हाँ सर, सुप्रीम कोर्ट ने भी अपना फैसला दिया है, छात्र जो है वो भी धरने पर बैठे हैं, किस तरह का आश्वासन जो है वो छात्रों को देते हैं सर?
देखिए, मैं आज भी कुछ विद्यार्थियों को मिला, कुछ विद्यार्थियों के अभिभावकों भी मिला। मैं सभी को आश्वस्त किया, सरकार पारदर्शिता के प्रति प्रतिबद्ध है, आप आश्वस्त रहें, कोई घबराने के कारण नहीं है। जो न्याय संगत पारदर्शी होगा, बिना लुका छुपी, बिना लिपापोती सब किया जाएगा और इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की नजर है, इसलिए कोई कुछ घबराने के कारण नहीं, विद्यार्थी अपने पढ़ाई में रहे।
हाँ, लेकिन अगर सर हम बात करें सर, में कुछ लोग, कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो कोर्ट में गए हुए हैं, कुछ कोचिंग सेंटर हैं वो कोर्ट में गए हैं सर, कैसे देखते हैं इसे?
ये थोड़ा हमें निश्चित रूप में चिंतित चिंतित हम हो जाते हैं कि विद्यार्थी या अभिभावक चिंता प्रकट करो तो वाजिब है, उनका ये अधिकार है। पक्ष के सामने, सरकार के सामने बात रखना एक प्रजातंत्र में उनके अधिकार है। इसलिए मैंने तो उनको आज बुला के मिला, मेरे चैम्बर पे मिला, लेकिन उसमें से जो कुछ आउटसाइडर्स उसमें से लगे हैं, शायद कुछ उनकी हानि हो रहा है। जब परीक्षा व्यापक हो जाएगी, परीक्षा में नॉन कोचिंग वाले ज्यादा आएंगे, तब तो किसी के मन में स्वाभाविक चिंता होना हो, एक प्रश्न होती है ना।
हाँ सर, आखिरी सवाल जानना चाहूंगा सर कि जिस तरह से बच्चे जो हैं वो प्रोटेस्ट पे बैठे हुए हैं, उन्हें क्या कहेंगे? इसके साथ ही साथ जिस तरह से हम देखें पटना की बात हो या गोधरा की बात हो, क्या कहेंगे सर इस पूरे मामले पर?
देखिए, देश में 4,750 सेंटर में परीक्षा हुई है, तेईस लाख तैतीस हजार विद्यार्थी परीक्षा दिए हैं। इसलिए जो दो जगह की घटना के बारे में आप बात कर रहे हो, दोनों की जो जानकारी मिली दोनों अलग अलग घटना है। ये सारे स्थिति में आज मैंने विद्यार्थियों को मिला, उनके अभिभावकों को मिला, उनको मैं अपील भी किया और आपके माध्यम से अपील करता हूं, पारदर्शिता हमारी प्राथमिकता है, कोई घबराने के कारण नहीं।
ठीक है, बहुत धन्यवाद। तो साफ तौर पर कहना है कि पारदर्शिता जो है वो उनकी प्राथमिकता है।